नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो विज्ञापन संख्या 50 हमारी आने वाली है, उसमें जो शिक्षा शास्त्र विषय है और B.Ed विषय है, उसमें जो प्रश्न आएंगे खासकर विभिन्न टॉपिकों से रिलेटेड, चाहे वो शिक्षा का दार्शनिक आधार हो, शिक्षा का समाजशास्त्रीय आधार हो, मनोविज्ञान मनोवैज्ञानिक आधार हो, रिसर्च हो, टीचर Education हो। तो मैंने सोचा क्यों ना एक प्रश्नों की जो एक श्रृंखला है वो शुरू की जाए। ये प्रश्न जो हैं वो कुछ मेरे अपने पर्सनल नोट्स के क्वेश्चंस हैं और कुछ क्वेश्चंस मैंने प्रतियोगिता शिक्षा शास्त्र डॉक्टर कुमार संजीव की बुक है वहाँ से उनको लिया गया है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है और इस वीडियो को बनाने का एक मेरा उद्देश्य यह है कि जो भी साथी असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं विज्ञापन 50 के अंतर्गत या यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं, जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं, वो सफल हो सकें। ये मेरा एक छोटा सा प्रयास है और मैं उम्मीद करूंगा कि जो शिक्षा के दार्शनिक आधार पहले इस पर अपने पाँच या छः वीडियो में हम थोड़े क्वेश्चंस जो है बीस बीस क्वेश्चन कवर करेंगे और मुझे उम्मीद है कि इन क्वेश्चन के अंदर से आपको आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चंस ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि ये अच्छे क्वेश्चन हैं और शायद इन्हीं क्वेश्चन को पढ़कर मैं भी असिस्टेंट प्रोफेसर बन पाया। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ B.Ed डिपार्टमेंट में, S L B S degree college Gonda में। तो मैं ऐसी आशा करता हूँ कि आप इन क्वेश्चंस का फ़ायदा उठाएंगे और निश्चित तौर पर आपको बहुत ज़्यादा मदद इससे मिलेगी। तो प्रतिदिन मैं आशा करूंगा कि आपको एक अपना वीडियो दे सकूं जिससे कि आप जो है अपनी तैयारी लगातार इसके साथ जिन पर हमें आज चर्चा करनी है। जो हमारा पहला प्रश्न है वो है, विद्यालय को समाज का वास्तविक प्रतिनिधि होना चाहिए, यह किसने कहा था? Who said the school should be the true representative of the society? John Dewey, Rousseau, Froebel या प्लेटो। ये हमारे चार ऑप्शन हैं। तो देखिए दोस्तों, विद्यालय को समाज का वास्तविक प्रतिनिधि होना चाहिए, यह कथन है आपका जॉन डिवी का। जॉन डिवी ने कहा है कि विद्यालय को समाज का वास्तविक प्रतिनिधि होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिक परिप्रेक्ष्य में शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है।
The main aim of education in individual perspectives is. तो दोस्तों इसके जो उत्तर हैं वो हैं जीविकोपार्जन, अर्निंग लिवलीहुड, ज्ञानार्जन, एक्वायरिंग नॉलेज, व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास, हार्मोनियस डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी, और चौथा ऑप्शन है हमारा सामाजिक प्रतिष्ठा प्राप्त करना। ध्यान रखिए क्वेश्चन है आपका व्यक्तिक परिप्रेक्ष्य में शिक्षा का मुख्य उद्देश्य, the main aim of education in individual perspectives. तो इसका जो सही आंसर है वो है सामाजिक प्रतिष्ठा प्राप्त करना। जो इसका सही उत्तर होगा सामाजिक प्रतिष्ठा प्राप्त करना। व्यक्ति जो है अगर पर्सनल उसमें लें, उसके इंडिविजुअल पर्सपेक्टिव्स में लें, तो शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है वो होता है सामाजिक प्रतिष्ठा को प्राप्त करना। आइए तीसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। तीसरा प्रश्न है हमारा, कौन सा, कौन एक शिक्षा के उद्देश्य को सुनिश्चित करने वाली मुख्य विशेषता है? Which one is the main features to determine the aim of education? तो जो इसके चार ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है पाठ्यचर्या, करिकुलम, सेकंड ऑप्शन है हमारा चाइल्ड, बच्चे, थर्ड ऑप्शन है शिक्षण विधि, टीचिंग मेथड्स, और फोर्थ ऑप्शन है हमारा शिक्षक, टीचर। तो दोस्तों जो आ, शिक्षा के उद्देश्य को सुनिश्चित करने वाली जो मुख्य विशेषता होती है वह है करिकुलम, पाठ्यचर्या। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। जो हमारा अगला प्रश्न है, पाठ्यचर्या का आधार है, मतलब पाठ्यचर्या का क्या आधार है? The basis of curriculum is, तो क्या बेसिस है करिकुलम के? पहला ऑप्शन है हमारा दार्शनिक अवधारणा, फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट। दूसरा हमारा प्रश्न है सामाजिक अवधारणा, सोशल कॉन्सेप्ट। तीसरा हमारा जो आंसर है वो है मनोवैज्ञानिक अवधारणा, साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट। और फोर्थ पॉइंट है हमारा वैज्ञानिक अवधारणा, साइंटिफिक कॉन्सेप्ट। तो दोस्तों जो पाठ्यचर्या है हमारी करिकुलम है, जो करिकुलम का जो आधार है वो है वैज्ञानिक अवधारणा, क्योंकि वैज्ञानिक अवधारणा के आधार पर ही हम जो है क्या करते हैं, क्वेश्चंस का, ये क्वेश्चंस को फ्रेम करते हैं, या फॉर्मेशन जो क्वेश्चंस का होता है वो वैज्ञानिक अवधारणा के आधार पर ही होता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जो अगला प्रश्न है, पौधे कृषि कार्य द्वारा विकसित होते हैं और मनुष्य शिक्षा द्वारा, यह कथन किसका है? पौधे कृषि द्वारा विकसित होते हैं और जो मनुष्य है वो शिक्षा द्वारा। Who said plants are developed by cultivating cultivation and man by education? देखिए दोस्तों, इसका पहला जो आंसर है वो प्लेटो, दूसरा हमारा जॉन डेवी, तीसरा है हमारा लॉक और चौथा है रूसो। सही उत्तर है वो है आपका रूसो। जी, रूसो ने कहा है कि पौधे कृषि कार्य द्वारा विकसित होते हैं और मनुष्य शिक्षा के द्वारा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। व्यक्तित्व नामक पुस्तक लिखी गई है। The book named Personality is written by. इसके आंसर हैं टैगोर, पेस्टोलॉजी, फ्रोवेल और गांधी। देखिए जो इसके अंदर ऑप्शंस दिए हैं इसी में से आपको बताना है कि व्यक्तित्व नामक पुस्तक किसने लिखी है। तो इसमें से जो सही आंसर है, जो व्यक्तित्व नामक पुस्तक लिखी गई है वो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई है। और एक पर्सनैलिटी नामक बुक देख ध्यान रखिएगा दोस्तों, अब्राहम मैस्लो के द्वारा भी लिखी गई है, तो आप कंफ्यूज ना हो। अगर अब्राहम मैस्लो का नाम नहीं आता है टैगोर के स्थान पर, अगर अब्राहम मैस्लो आता है तो आप वो करें, और अगर टैगोर आया है अब्राहम मैस्लो नहीं है तो आप टैगोर करेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा वास्तव रूप में या वास्तविक रूप में प्रकृतिवादी नहीं है? निम्न में से कौन सा वास्तविक रूप में प्रकृतिवादी नहीं है? आपके जो उत्तर हैं वो है जीन प्याजे, रूसो, पेस्टोलॉजी और हर्बर्ट स्पेंसर। देखिए चार नाम इसके अंदर दिए हैं, आपको इनमें से ही बताना है ये कौन नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है हर्बर्ट स्पेंसर। हर्बर्ट स्पेंसर जो हैं वो क्या हैं? प्रकृतिवादी नहीं है। और आपके प्याजे हुए, रूसो हुए या पेस्टोलॉजी हुए, ये आपके प्रकृतिवादी हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षा दर्शन शास्त्र का गतिशील पहलू है, यह कथन किसका है? शिक्षा दर्शन शास्त्र का गतिशील पहलू है। The statement education is the dynamic side of philosophy, this statement is associated associated with John Adams, James Ross, John Dewey और फ्रोवेल। ये इसके चार ऑप्शन हैं। तो जॉन एडम्स या एडम्स महोदय ने ही जो है शिक्षा को जो है कहा है कि दर्शन शास्त्र, शिक्षा में कहा है दर्शन शास्त्र का गतिशील पहलू है, जो शिक्षा जो है दर्शन शास्त्र का गतिशील पहलू है, ये जॉन एडम्स का जो है कथन है। अगला प्रश्न है, मानव अनुभव के बारे में सोचने के प्रयास अथवा अपने पूर्ण अनुभव के ज्ञान को दर्शन के रूप में किसने परिभाषित किया? Who said that philosophy may be defined as the attempt to think truly about human experience as a whole or to make our whole experience intelligible? इसके ऑप्शंस हैं बर्ट्रेंड रसेल, सेलरस, ब्राइटमैन और प्लेटो। तो देखिए, ये जो कथन है कि मानव अनुभव के बारे में सोचने के प्रयास अथवा अपने पूर्ण अनुभव के ज्ञान को दर्शन के रूप में परिभाषित किया है, वो क्या है? सेलरस ने। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जैन दर्शन प्रमाणिक ज्ञान की प्राप्ति हेतु अधोलिखित ज्ञान मीमांसात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन करता है। The Jain philosophy propounds the following epistemological principles for arriving the at true knowledge. अनेकतावाद, इसके ऑप्शंस हैं अनेकतावाद, स्यादवाद, नय और मति ज्ञान। तो इसका जो सही आंसर है वो है स्यादवाद। स्यादवाद इसका सही आंसर जो स्यादवाद है वो ज्ञान मीमांसात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन करता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जो हमारा अगला प्रश्न है, वेदांत दर्शन के संदर्भ में माया की अवधारणा किसका प्रतिनिधित्व करती है? In the term of Vedanta philosophy the concept of Maya is used to represent. इसके ऑप्शंस हैं पशु यथार्थ, अनुसयुक्त यथार्थ, अंतर्निहित यथार्थ या परमार्थिक की आस्तिक शक्ति। पशु यथार्थ ट्रांसेंडेंट रियलिटी, अनुसयुक्त यथार्थ एमिनेंट रियलिटी, अंतर्निहित इनहरेंट, इनहेरेंट रियलिटी और परमार्थिक की अस्थायी शक्ति टेम्पररी पावर ऑफ एब्सोल्यूट। ये इसके चार ऑप्शन हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है अंतर्निहित यथार्थ। देखिए, अंतर्निहित यथार्थ जो है वो ये बताता है कि वेदांत दर्शन के संदर्भ में जो है माया की अवधारणा किसका प्रतिनिधित्व करती है। तो ये बताया अंतर्निहित यथार्थ का जो प्रतिनिधित्व जो है वेदांत दर्शन के अंदर जिसकी अवधारणा को, अवधारणा का प्रतिनिधित्व करती है। अगले प्रश्न की बात करें, अगला प्रश्न है शिक्षा है एक, Education is, शिक्षा क्या है? ये कह सकते हैं normative science, positive science, normative and एवं पॉजिटिव साइंस, उपरोक्त में से कोई नहीं।
देखिए, नॉर्मेटिव साइंस की बात करें तो नॉर्मेटिव साइंस होता है एक तरीके से कह सकते हैं अप्लाइड साइंस, और अगर पॉजिटिव साइंस की बात करें तो positive science is the application of formal analysis, है ना। तो अगर यहाँ पर अगर बात की जाए कि Education क्या है, तो देखिए Education जो है नॉर्मेटिव एवं पॉजिटिव साइंस दोनों है, नॉर्म नॉर्मेटिव एवं पॉजिटिव। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जो अगला प्रश्न है वो कहता है कि शिक्षा के दर्शन का कौन सा संप्रदाय डार्विन के विकासवाद के सिद्धांत से निकटता जताएगा? Which school of philosophy education in education will plead affinity with Darwin's theory of evolution? First, अस्तित्ववाद, एक्सिडेंटलिज्म, प्रकृतिवाद, नेचुरलिज्म, आदर्शवाद, आइडियलिज्म या प्रयोजनवाद, प्रैग्मेटिज्म। तो दोस्तों, जो आपका डार्विन के जो विकासवाद का सिद्धांत है वो निकटता जताएगा प्रकृतिवाद से। इसका सही आंसर है प्रकृतिवाद। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, दर्शन शास्त्र तथा शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक विचारशील पक्ष है तथा दूसरा सक्रिय। यह किसने कहा? Philosophy and education are two sides of same coins, one side is contemplative and other side is active. Who said it? First question answer अरस्तु, फिक्टे, जेम्स एस रॉस और जॉन ड्यूवी। तो इसका जो आंसर, सही आंसर है कि दर्शन शास्त्र एक से दर्शन शास्त्र तथा शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक विचारशील पक्ष है और दूसरा सक्रिय। ये कहा है आपका जेम्स एस रॉस ने। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। शिक्षा का सामान्यतम स्तर दर्शन ही शिक्षा सिद्धांत है। शिक्षा का सामान्यतम स्तर दर्शन ही शिक्षा सिद्धांत है, किसके द्वारा कहा गया? Philosophy is the theory of education in its most general form has been said by. ये किसने कहा है? ये इसके चार ऑप्शन हैं आपका, रूसो, हर्बर्ट स्पेंसर, फिक्टे और ड्यूवी। तो दोस्तों ये कहा है जॉन ड्यूवी ने, ये जॉन ड्यूवी का कथन है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जो हमारा अगला प्रश्न है, त्रिरत्न द्वारा मुक्ति होती है किस धर्म के अनुसार? Triratna is the means of liberation for Jain, Jainism, Buddhism, Sankhya और न्याय। तो दोस्तों जो त्रिरत्न है वो जैनिज्म का है और ये कहें कि मतलब त्रिरत्न के द्वारा जो मुक्ति होती है वो जैनिज्म या जैनियों के होती है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, शैक्षिक उद्देश्यों का सबसे अच्छा स्रोत है। The best source of educational objective is. पहला आपका इसका ऑप्शन है मानव अनुभव, दूसरा है शिक्षा मनोविज्ञान, तीसरा है अध्यापक शिक्षण महाविद्यालय और चौथा है राज्य विधायिका। तो जो इसका सही उत्तर होगा वो है आपका मानव अनुभव। जो मानव अनुभव होते हैं वो शैक्षिक उद्देश्य के सबसे अच्छे स्रोत होते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, नॉलेज इज वर्च्यू किसने कहा है? Knowledge is virtue has been said by Socrates, Rousseau, Plato और ब्राइटमैन। तो देखिए, नॉलेज इज वर्च्यू ये कहा था सुकरात ने। ध्यान रखिएगा, नॉलेज इज वर्च्यू ये सुकरात ने कहा है। आइए आगे चलते हैं। जो अगला प्रश्न है, किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति के प्रेरणा थे। किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति की प्रेरणा थे। Who is the propounder of kindergarten method? Froebel, Herbert Spencer, Goethe और जॉन डेवी। तो इसका सही उत्तर आप भी जानते हैं, इसका सही उत्तर है फ्रोबेल। फ्रोबेल को ही किंडरगार्टन विधि का पिता कहा जाता है या जन्मदाता कहा जाता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक थे। सांख्य दर्शन के प्रवर्तकों में जो नाम आते हैं, पहला नाम आता है आपका कपिल का, फिर गौतम, बृहस्पति और पतंजलि, ये चार नाम हैं। तो जो सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हैं दोस्तों वो हैं कपिल। कपिल को ही सांख्य दर्शन का प्रवर्तक माना जाता है। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, आपने धैर्यपूर्वक मेरे प्रश्नों को सुना। और इसके बाद हम इसका सेकंड पार्ट अगले दिन लाएंगे और पर डे आपको एक के बाद एक इसका पार्ट मिलेगा। पहले दार्शनिक आधार, फिर समाजशास्त्रीय आधार, मनोवैज्ञानिक आधार, रिसर्च, और रिसर्च के बाद आपका टीचर Education, और टीचर Education के बाद आपका जो कह सकते हैं कि जो आपका लास्ट वाला पोर्शन है टीचर Education के बाद शिक्षा तकनीकी हुआ, विशेष शिक्षा हुआ, और विशेष शिक्षा के साथ साथ जो कंटेम्प्रेरी Education वाला पार्ट है वो, ये सारे पार्ट एक के बाद एक हम प्रश्नों पर जो है चर्चा करेंगे। और मुझे ऐसी उम्मीद है कि ये प्रश्न आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो अधिक से अधिक इसको लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thank you very much.